अस्लाम अलेक्व हेलो मेज फ्रेंड़्स आज हम बहुत खुबसुरा सी एजिंग बनाएंगे आप इस तरह से कोई सबी कपड़ा ले सकते हैं दपटे के उपर बना सकते हैं तो यह कुषन रखें नीचे उसके उपर हम यह एक पिन के साथ इस तरह से एक साइड से हम इसको यूँ इस तरह कुशिन के साथ हम जोल लेंगे और ये दूसरी साइड पर भी इस साइड पर भी हम ऐसे कर लेंगे ये मैंने क्रोशे थ्रेड लिया है आप इसकी जगा दूसरा धागा ये वला भी अगर आप चाहें इस तरह से कॉटन का ये सिक स्टेंड आप इस तरह से यूज कर सकते हैं जद ले दो दो फूसरा इस स्टेंड इस आप डिया है इस तरह से पहले हम ब्लैंकेट स्टिच बिनाएंगे स्टिच बिनाएंगे अब हम इसमें से यूँ इसका चेन स्टिच बना लेंगे ऐसे थोड़ा हमने लूज छोड़ने हैं से अब हम इसके पीछे से यहां से हमने इसको यूँ एंटर कर दाना नीडल को और यूँ हमने फिर इसको कंटिनू कर ले हैं झाल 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 कि इस तरह से हमने इसमें से कोपरे में से यहां से घुजारने झाल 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 इसी तरीके से हम इसे आगे continue रखेंगे, अब ये बहुत खुबसर सा स्टीच बन जाता है, ये आप अपने स्लीव के आगे बना सकते हैं, अपने चॉक्स के ऊपर बना सकते हैं, अपने स्काप्स के ऊपर जहां भी आप यूज करना चाहें, इसे बना सकते हैं, इवन आप तो ये था हमारा आज का खुबसर सा स्टीच, वफली आपनों को बहुत पसंद आया है, अगर प्लीज इसे फैमिली और फ्रेंड के साथ शियर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे फेस्बीक पेज को लाइक करें, थैंक यू